Welcome dear students, आज के अपने इस video में हम अपने हाफ ईयरली के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। सभी प्रश्नों को देखेंगे बारी बारी। आइए शुरू करें। This is your first question, what do plants and animal kingdom make together? वनस्पति और जंतु जगत साथ मिलकर क्या बनाते हैं? वनस्पति और जंतु जगत ये दोनों ही बायोटिक कंपोनेंट हैं। हमें ये पता है कि हमारा जो इन्वायरमेंट है उसके दो बड़े हिस्से होते हैं। एक हिस्से को हम अबायोटिक यानी अजैविक और दूसरे को बायोटिक यानी जैविक कहते हैं। अबायोटिक यानी जिनमें जीवन नहीं है उसका हिस्सा लिथोस्फीयर या स्थलमंडल है, एटमॉस्फेयर वायुमंडल भी उसी का भाग है और अबायोटिक में ही जलमंडल को भी रखा जाता है। जबकि जिन हिस्सों में जीवन पाया जाता है उनको हम जीवन मंडल या जीव मंडल कहते हैं, बायोस्फीयर कहते हैं। और क्योंकि वनस्पतियाँ और जंतु, एनिमल और प्लांट ये दोनों ही जीवित हैं, जीवित सेगमेंट या बायोटिक कंपोनेंट माने जाते हैं, इसीलिए बायोस्फीयर से संबंध रखेंगे। हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है बायोस्फीयर। सेकंड क्वेश्चन की बात करें, this is second question, which one of the following is not a threat to environment? निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण के लिए एक संकट नहीं है? Growing population, growing plants, growing pollution, none of these. पर्यावरण के लिए संकट की जब हम बात करते हैं, बढ़ती हुई जनसंख्या ये सीधे तौर पर पर्यावरण के लिए संकट है, क्योंकि इससे संसाधनों पर बहुत ज़्यादा दबाव होता है। तो ये इस प्रश्न का सही उत्तर नहीं है, क्योंकि हमें संकट नहीं है, ऐसा विकल्प ढूंढना है, ऐसा ऑप्शन देखना है जो कि एनवायरनमेंट के लिए थ्रेट नहीं है। नॉट शब्द का हम ध्यान रखेंगे, तो ये थ्रेट है इसलिए ये सही ऑप्शन नहीं होगा। ग्रोइंग पोल्यूशन यानी जनसंख्या के साथ साथ पर्यावरण का प्रदूषण, बढ़ता हुआ प्रदूषण भी ये पर्यावरण के लिए एक संकट है, तो ये विकल्प भी नहीं होगा। ये दूसरा विकल्प बढ़ते हुए पौधे, ग्रोइंग प्लांट्स, वो पर्यावरण के लिए संकट नहीं है, पर्यावरण के लिए ये एक फ्रेंडली एक्टिविटी है। प्लांट्स का ज़्यादा होना पर्यावरण के लिए अच्छा है, यानी ये एक ऐसा विकल्प है जो कि एनवायरनमेंट के लिए थ्रेट या संकट नहीं है। ये हमारे प्रश्न का सही उत्तर है, growing plants is the right answer for this question. Question number three, which one of these is the hard top layer of earth? Hard top layer यानी ऊपरी ठोस परत की बात की गई है। ठोस जो सॉलिड पार्ट जो है वो हमारे एनवायरनमेंट का जो पार्ट है उसको हम लिथोस्फीयर कहते हैं। लिथोस यानी रॉक, उससे बना है ये लिथोस्फीयर, इसका पार्ट है। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है lithosphere, that is hard top layer of the earth, lithosphere. Next question, question number four, where is the deepest mine in the world located? विश्व की सबसे गहरी खान कहाँ स्थित है? हमने अपने इस चैप्टर में, GEOGRAPHY की शुरुआत के ही चैप्टर में, ये जहाँ पर हमने इनसाइड द अर्थ के चैप्टर पढ़ा है, वहीं पर ये शुरुआती पेजेस में ही इसको मेंशन किया गया है कि साउथ अफ्रीका में यानी दक्षिण अफ्रीका में विश्व की सबसे गहरी खान है, जो कि वास्तव में सोने की एक खान है, गोल्ड माइन है। ये विश्व की सबसे गहरी खान है और वो साउथ अफ्रीका में लोकेटेड है। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें, question number five, Which rock is the molten magma made up of? पिछले पिघले हुए मैग्मा से कौन सी शेल बनती है? पिघले हुए मैग्मा से यानी मोल्टन रॉक जब बनती है उसको हम प्राइमरी रॉक कहेंगे, क्योंकि आंतरिक भागों से जो मैग्मा बाहर आता है वो जम करके चट्टान बनाता है। और ऐसी प्राइमरी रॉक इग्नियस रॉक होती है क्योंकि आग्नेय या अग्नि से इसका संबंध है, जलने से संबंध है, और ये जलती हुई यानी पिघली हुई चट्टानें हैं। तो प्राइमरी रॉक के रूप में इग्नियस रॉक या आग्नेय शैल इस प्रश्न का सही उत्तर है। जबकि सेडिमेंट्री का निर्माण सेडिमेंटेशन के थ्रू होता है, हवा पानी इनके जरिए बिछाने से लेयर्ड रॉक के रूप में, और मेटामॉर्फिक रॉक मेटामॉर्फिज्म से बनती है। प्राइमरी रॉक के रूप में इग्नियस रॉक इस प्रश्न का सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, limestone is an example of which type of rock? Limestone एक लेयर्ड रॉक है, यानी कई सारी परतों में एक के बाद दूसरी, दूसरे के बाद तीसरी इस पर बिछती जाती है। लेयर्ड रॉक जो होती है वो सेडिमेंटेशन से बनती है, सेडिमेंट्री रॉक होती है। So limestone is an example of sedimentary rock. इस प्रश्न का सही उत्तर है अवसादी शैल। Question number seven, which one of the following force originates in the interior of the earth? पृथ्वी के आंतरिक भाग से कौन सा बल उत्पन्न होता है? हमने दो तरह के बलों की बात पढ़ी जिनसे सरफेस के ऊपर काफ़ी बदलाव आते हैं। एक जो धरती के अंदर से काम करते हैं जिनको इंडोजेनेटिक फोर्स कहा जाता है, और बाहर से काम करने वाले बलों को हम बहिर्भेदी या एक्सोजेनेटिक फोर्स कहते हैं। यहाँ पर भाग, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया आंतरिक भाग से जनरेट होने वाले बलों के बारे में, यानी वो बल जो कि इंटीरियर पार्ट से ओरिजिनेट होते हैं। So right answer for this question is endogen, endogenic force. इस प्रश्न का सही उत्तर है अंतर्भेदी बल। Question number eight, next question, what is the name of instrument use for measuring earthquake? उस यंत्र का नाम बताना है जो भूकंपों के मापन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सिस्मोलॉजी वो विज्ञान है जहाँ पर भूकंपों का अध्ययन किया जाता है, और सिस्मोग्राफ वो यंत्र है जिससे हम भूकंपों का अंकन करते हैं। इसको हमने अपने चैप्टर में भी डिस्कस किया था। Seismograph is the right answer for this question. Question number nine, the steep rock coast rising almost vertically above the sea water is called. समुद्र जल से ऊपर की तरफ खड़ी जो चट्टानी भाग है, हमने पढ़ा था जो कोस्टल इलाके होते हैं वहाँ पर आगे की तरफ बढ़ी हुई जो भाग होती है, जो वास्तव में ये लैंड पार्ट है, और इरोजन करती हुई जो सागरी लहरें हैं वो लगातार रॉक को काटती जाती हैं, और आगे का हिस्सा जो नीचे की तरफ से तो कट जाता है, लेकिन ऊपर से जो झुका हुआ ऐसा भाग दिखाई देता है एक हेड की तरह सागर के ऊपर, इसी चीज़ को हम क्लिफ कहते हैं। तो हमारे इस सही पर, इस प्रश्न का सही उत्तर है सी क्लिफ या सागरी क्लिफ, जो कि वर्टिकली वाटर बॉडी के ऊपर दिखाई देता है क्योंकि इरोजन हो जाता है वहाँ पर। Sea cliff is the right answer for this question. Question number ten की बात करें, Which one of the following gases is present in the atmosphere in the hard in the highest amount? सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारे वायुमंडल में कौन सी गैस विद्यमान है? नाइट्रोजन वो गैस है जो हमारे वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में है, लगभग 78 परसेंट, अठहत्तर प्रतिशत जो हमारे वायुमंडल का गैसीय संगठन है उसमें नाइट्रोजन पाई जाती है। ये सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारी वायुमंडल में मौजूद है। नाइट्रोजन इस प्रश्न का सही उत्तर है। Next question, question number 11, which one of the following gases protect us from harmful ultraviolet rays? Ultraviolet rays से हमें कौन सी गैस जो है वो बचाती है? हमने अपने एटमॉस्फेरिक लेयर्स में पढ़ा था कि धर, धर सरफेस पर सबसे ऊपर की, जब आप नीचे से ऊपर की तरफ जाना शुरू करते हैं सबसे पहले ट्रोपोस्फियर पड़ता है, उसके बाद अगली लेयर जो है वो स्ट्रेटोस्फियर है। स्ट्रेटोस्फियर में ही गैस पाई जाती है जिसको हम ओजोन लेयर कहते हैं, ओ थ्री, और ये आने वाली जो अल्ट्रावायलेट रेज है, रेज है इससे हमें बचाती है, इसको वहीं पर रोक लेती है और हमारे सरफेस पर नीचे की तरफ नहीं आने देती, अर्थ सरफेस पर इसको नहीं आने देती और हमारा इससे बचाव हो जाता है हानिकारक पराबैंगनी किरणों से। हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से बचाने वाली जो गैस है वो ओजोन है। यहाँ पर विकल्प में ओजोन इस प्रश्न का सही उत्तर है। Question number 12, this is question number 12। एक चित्र है, एक पिक्चर दी गई है और इसको बताना है कि किस तरह की वर्षा है, किस तरह की रेनफॉल है ये। Which type of rainfall showing in the given picture. बच्चों जब दो तरह की हवाएं, एक जो कि कोल्ड एयर होगी ठंडी हवा और दूसरी तरफ वार्म एयर यानी गर्म हवा जब आपस में मिलती हैं तो ये मिलने पर इसमें से क्योंकि वार्म एयर जो होती है वो हल्की होती है तो ये ऊपर की तरफ स्टेब्लिश हो जाती है और ठंडी हवा नीचे की तरफ जगह लेने की कोशिश करती है और इस तरीके से एक सर्कुलर हवा का मूवमेंट होना शुरू हो जाता है जिससे चक्रवात बनते हैं। और लगातार क्योंकि इस तरह से जो सिचुएशन है उसमें गर्म हवा क्योंकि ऊपर की तरफ जाती है, गर्म हवा के हवा के ऊपर उठने की वजह से वहाँ पर कंडेंसेशन शुरू हो जाता है, बादल बनते हैं और बारिश होने लगती है। और क्योंकि हवाएं चक्करदार स्थिति बनाती हैं इसीलिए उसको हम चक्रवाती सिस्टम कहेंगे और होने वाली बारिश चक्रवाती वर्षा होगी। तो ये जो डायग्राम है कोल्ड वार्म, कोल्ड और वार्म एयर का, जिनके बीच में ये फ्रंट बन जाता है और फ्रंट से फिर बादल बनते हैं, बारिश होती है। Right answer is for this question is cyclonic rain, क्योंकि साइक्लोन का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 13, barometer is an instrument to measure. Barometer क्या मापने का यंत्र है? Temperature, rainfall, atmospheric pressure, wind velocity. हमने अपने चैप्टर में पढ़ा है सभी तरह के जो भी वेदर एलिमेंट्स हैं उनमें उनको हम किन किन यंत्रों से मापते हैं, किससे कैसे उनका मेजर करते हैं। बैरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए, जो कि पास्कल या बैरोमीटर में जो यूनिट है वो मिलीबार है, एम बी। इन दो यूनिट्स में दिखाया जाता है, या तो मिलीबार एम बी लिखा होता है या तो पास्कल पी के रूप में हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर मिलता है अपने इंस्ट्रूमेंट से। बैरोमीटर जो कई तरह का हो सकता है, वो एंड्रॉयड बैरोमीटर भी हो सकता है, इसके अतिरिक्त वो मरकरी वाला बैरोमीटर भी हो सकता है जिसमें पारे के लेवल को ऊपर और नीचे देख करके हम वायुमंडलीय दबाव का आकलन कर लेते हैं कि वायुमंडलीय दबाव बढ़ रहा है या घट रहा है। बैरोमीटर के लिए जो यंत्र इस्तेमाल किया जाता है, बैरोमीटर जो यंत्र है वो इस्तेमाल किया जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए। इस प्रश्न का सही उत्तर है atmospheric pressure.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number fourteen, P waves are longitudinal waves. P तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे हैं, ये सही विकल्प है क्योंकि पी तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे हैं। हम इस प्रकार से जानते हैं कि अनुदैर्ध्य तरंगों में जब कहीं से कोई तरंग जो मीडियम से गुजरती है, उस मीडियम में जो भी पार्टिकल्स हैं वो पार्टिकल्स तरंग के चलने की दिशा में ही मूवमेंट करने लगते हैं, यानी उसी सेम डायरेक्शन मूवमेंट करते हैं। तो इस तरह की तरंग को, इस तरह की वेव को हम लॉन्गिट्यूडनल या अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। और प्राइमरी वेव का यही लक्षण है, प्राथमिक तरंग का, जो कि अर्थक्वेक से जनरेट होती है। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है ये, ये एक सही तथ्य है, एक ट्रू फैक्ट है। P wave are longitudinal waves, अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, ये ट्रू फैक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number fifteen, cartographer is a person who makes, cartographer वो व्यक्ति है जो बनाता है मैप्स। हमें History की शुरुआत में बिल्कुल पहले चैप्टर के पहले पेज पर ही हमें ये जानकारी मिलती है, कार्टोग्राफी इज साइंस और आर्ट ऑफ मैप मेकिंग, और मैप बनाने वाले व्यक्ति को हम कार्टोग्राफर कहते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ये। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर चलें, when did Ziauddin Barani wrote his chronicle first? Ziauddin Barani ने अपना वृत्तांत जो लिखा था वो कब लिखा था? बच्चों, जियाउद्दीन बरनी ने अपना जो क्रॉनिकल लिखा है वो सबसे पहले 1356 में लिखा था और बाद में एक और वर्जन 1358 में आया, दो बार। तो ये जो समय है ये समय किस सदी में पड़ेगा? जब सेंचुरीज़ का हम आकलन करते हैं तो सेंचुरीज़ का आकलन करते हुए ये जो साल है 1301, इस समय से लेकर के 1400, ये जो साल है इस समय तक का सारा समय चौदहवीं सदी या फोर्टीन सेंचुरी कहा जाएगा। तो क्योंकि ये जो दोनों समय है 1356 और 1358 वो इसी सौ साल के अंतर्गत आएगा, तो ये फोर्टीन सेंचुरी है। फोर्टीन सेंचुरी या चौदहवीं सदी इस प्रश्न का सही उत्तर है। जियाउद्दीन बरनी ने चौदहवीं सदी में अपने ये क्रॉनिकल्स लिखे थे। सेवनटीन क्वेश्चन की बात करें, हमारे सत्रहवें प्रश्न में which language was spoken during fourteen century in present Bengal. हमारे इस चैप्टर में एक टेबल दी गई है एक बॉक्स के अंदर, जिसमें बहुत सारी भाषाओं के बारे में अध्ययन के लिए बताया गया है कि अमीर खुसरो ने बहुत सारा अध्ययन किया और भारत में कौन-कौन सी भाषाएं किस हिस्से में बोली जाती हैं इसकी जानकारी ली है। बंगाल के हिस्से में उस समय जो भाषा दिखाई गई है वो हिस्सा गौड़ी भाषा है, बंगाली नहीं है या बांग्ला नहीं है, गौड़ी भाषा जो उस क्षेत्र में बोली जाती थी बंगाल रीजन में। ये इस प्रश्न का सही उत्तर है। Question number eighteen, who wrote Kitabul Hind. ये एक प्रमुख पुस्तक है जो मेडिवल पीरियड के समय में यानी मध्यकाल के भारत के बारे में अच्छी जानकारी देती है। ये पुस्तक लिखी थी अलबरूनी ने। अलबरूनी एक लेखक थे, एक, एक विद्वान थे जिन्होंने भारत में काफ़ी सारा अध्ययन किया था और किताबुल हिंद यानी भारत के लिए ये पुस्तक लिखी थी। Alberuni is the right answer for this question. Eighteen question के बाद हम बात करें नाइनटीन क्वेश्चन की। Who was Kalhana? Kalhana कौन थे? तमिल कवि, एक वॉरियर, संस्कृत पोएट या सामंत। बच्चों, संस्कृत पोएट थे, एक संस्कृत कवि थे कल्हण, जिन्होंने कश्मीर का बहुत मेजर जो History है वो लिखा है। काफ़ी लंबे समय तक वहाँ के जो शासन करने वाले वर्ग हैं उनके बारे में ये किताब लिखी थी। उनकी पुस्तक का नाम था राज तरंगिणी और इस पुस्तक में उन्होंने काफ़ी अच्छा वर्णन किया। उस समय के इतिहास के हमें अच्छी जानकारी मिल पाती है। किसी दरबारी की तरह कविता या कहानियाँ राजाओं के बारे में न लिख करके राजाओं का वास्तविक और उनका आ, सही तरीके का उनका मूल्यांकन किया है कि वो राजा अच्छा था या बुरा था, किस प्रकार से वो शासन कर रहा था। इस तरह से कश्मीर के इतिहास के बारे में उन्होंने अपनी ये पुस्तक लिखी थी राजतरंगिणी, और वो संस्कृत कवि थे। इस प्रश्न का सही उत्तर है Kalhana was a Sanskrit poet. Next question की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ये एक मैप है जिसमें हमें अलग अलग जो राजवंश भारत में शासन कर रहे थे उस पीरियड में उनकी बात करनी है। क्वेश्चन नंबर वन में जो लोकेशन है ये गुर्जर प्रतिहारों की सिचुएशन है। बंगाल जो है, बंगाल और उसके आसपास का हिस्सा वो नंबर टू के जरिए दिखाया गया, यानी ये पाल वंश का हिस्सा है। और नंबर तीन यानी महाराष्ट्र और कर्नाटक के हिस्से में जो शासन कर रहे थे वो राष्ट्रकूट राष्ट्रकूटास थे। तो इनका जो सही क्रम बनेगा वो होगा गुर्जर, प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट, यानी सबसे आखिरी वाला ऑप्शन। ये इस प्रश्न का सही उत्तर है मैप पर। कौन कौन सा क्षेत्र किन किन राजवंशों के अंतर्गत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात करें, who was the first slave king of Delhi Sultanate? Delhi Sultanate का पहला गुलाम शासक कौन था? पहला गुलाम शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि मोहम्मद गोरी का गुलाम था और उसके लिए एक सैनिक की भी भूमिका में वो निभाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक गोरी के बाद भारत वाले हिस्से का जो कि गोरी ने जीता था उसका शासक बनता है और दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान बनता है। और क्योंकि ये गुलाम था, इसके वंश को, इसके पूरे शासन करने वाले वंश को गुलाम डायनेस्टी या स्लेव डायनेस्टी कहा गया और ये पहला स्लेव स्लेव किंग था Qutubuddin Aibak. Question number twenty one का सही उत्तर है Qutubuddin Aibak. Next question, question number twenty two, what was the language of administration under Delhi sultans? Delhi सुल्तानों के अंदर प्रशासन की भाषा क्या थी? बच्चों, प्रशासन की भाषा थी फारसी। पर्शियन लैंग्वेज को दिल्ली सल्तनत में एक ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया गया था, सारे राजकीय कार्य इस भाषा में होते थे। Persian is the right answer for this question. Question number twenty three, a fortified settlement with soldiers are called. सैनिकों के साथ जो किलेबंद अधिवास था, यानी जहाँ पर सैनिक रहा करते थे, ऐसी जगहों को हम कहते थे गैरिसन टाउन या छावनी नगर। ये इस प्रश्न का सही उत्तर है garrison town. Question number twenty four, Kharaj was a type of tax. खराज एक तरह का टैक्स था जो लिया जाता था किस चीज़ पर? ये एक तरह का टैक्स था जो कि कृषि पर यानी कि खेती पर लिया जाता था, कल्टीवेशन पर लिया जाता था। Kharaj is a type of tax which is on cultivation, agriculture पर। Question number twenty five, Genghis Khan was a ruler of which tribe? Genghis Khan ने किस जनजाति से संबंधित था? एक शासक, बहुत नोटोरियस शासक था, बहुत कुप्रसिद्ध शासक था ये एक दौर का। इसने काफ़ी बड़े इलाके में जीत हासिल की थी और काफ़ी दुनिया में इसका दबदबा था, लोग इसे डरा करते थे। ये मंगोलों का नेता था, मंगोल ट्राइब का, जो कि मंगोलिया में रहती है, और उनका ये नेता था। चंगेज खान मंगोलों, मंगोल जनजाति का नेता था। मंगोल इस प्रश्न का सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। Question number twenty six, Which Mughal emperor was defeated by Sher Shah Suri? Sher Shah Suri के द्वारा कौन सा मुगल बादशाह हराया गया? हुमायूं है वो शासक जो दो बार शेरशाह सूरी से हारता है और उसको फिर भारत छोड़ना पड़ता है। हुमायूं इस प्रश्न का सही उत्तर है। Question number twenty seven, the salary of the mansabdar was called. मनसबदारों का जो वेतन था वो क्या कहा जाता था? मनसबदारों को वेतन कैश में नहीं मिलता था, जात और सवार का सिस्टम मनसबदारी में चलन में था और उसकी इनकम जिस तरीके से होती थी शासक के जरिए या बादशाह के जरिए उसको जागीरें दी जाती थी और उन जागीरों में वो टैक्स वसूलता था और वही उसके लिए एक वेतन की तरह था। तो जागीर इस प्रश्न का सही उत्तर है ट्वेंटी सेवन का। Question number twenty eight, who was Akbar's revenue minister? Akbar का राजस्व मंत्री कौन था? बच्चों, अकबर का राजस्व मंत्री था टोडरमल, जिसने बहुत सारे लैंड रेवेन्यू के रिकॉर्ड्स बनाने और लैंड रेवेन्यू का जो सिस्टम है कैसे डेवलप किया जाए, दहसाला की व्यवस्था कैसे काम करे, दस साल में कैसे टैक्स तय किए जाएं, किस ज़मीन पर जो ज़्यादा उपजाऊ ज़मीन है उस पर किस तरह का टैक्स लगे, जो कम उपजाऊ ज़मीन है उस पर टैक्स कैसे लगे, एक व्यवस्थित तंत्र विकसित करने वाला जो अकबर का मंत्री था, राजस्व मंत्री था, रेवेन्यू मिनिस्टर था, जो कि उसके नाइन जेम्स में से यानी नौ रत्नों में से भी शामिल था, टोडरमल था वो व्यक्ति। ट्वेंटी एट क्वेश्चन का सही आंसर है टोडरमल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की बात करें, who whose whose autobiography is Joothan? Joothan किसकी आत्मकथा है? ये हमारे Civics बुक में मिलता है हमें। ओम प्रकाश वाल्मीकि एक लेखक हैं जिन्होंने जूठन नाम की आत्मकथा लिखी है जिसमें जातिगत भेदभाव को दिखाया गया है। Om Prakash Valmiki is the right answer for this question. Question number twenty nine के बाद हम थर्टीन क्वेश्चन की बात करें, थर्टी क्वेश्चन की। तीसवा प्रश्न हमारा बात करता है, who represent our problem in parliament house? संसद में हमारी समस्याएं कौन उठाते हैं? संसद में हमारी समस्याएं उठाते हैं सांसद, एमपीज यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स, जिनका चुनाव जनता करती है अपने प्रतिनिधि के रूप में संसद में भेजने के लिए, और हमारे से संबंधित प्रश्नों का जो का को उस भवन में, संसद भवन में जो उठाते हैं वो एम पी, एम पीज होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। इस प्रश्न का सही उत्तर है ये। Question number thirty one, who was the first state, which was the first state to introduce mid day meal? दोपहर का जो भोजन है, मिड डे मील का जो भोजन मिलता है विद्यालयों में, सरकारी विद्यालयों में, ये स्कीम सबसे पहले कौन से राज्य ने शुरू की थी? हमारे टेक्स्ट बुक में, Civics बुक में ये मिल जाता है हमें। ये तमिलनाडु वो पहला स्टेट था भारत का जिसने सबसे पहली बार मिड डे मील यानी दोपहर के भोजन की व्यवस्था की थी बच्चों के लिए। Tamil Nadu is the right answer for this question. Next question, question number thirty two, civil right movement of US about was about. संयुक्त राज्य अमेरिका के जो नागरिक अधिकार आंदोलन था वो किससे संबंधित था? Afro Americans, Latin Americans, Afro Asiatic, European से ये संबंधित था। एफ्रो अमेरिकन से यानी अफ्रीका से संबंधित ऐसे लोग जो कि अमेरिकी नागरिक हैं और उनके, इनका मूल जो है वो अफ्रीका है, उनके माता या पिता जो है वो अफ्रीकी समुदाय से आते हैं। ऐसे लोगों के साथ अमेरिका में भेदभाव किया जाता था और बाद में उन्हीं के सपोर्ट के लिए एक नागरिक अधिकार आंदोलन शुरू हुआ और बाद में सभी को एक बराबर अधिकार दिए गए। रोजा पार्क्स का एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया गया है। Afro Americans is the right answer for this question.
Next question, question number thirty three, which type of health care facility is costly? किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवा महंगी है, प्राइवेट या पब्लिक? महंगी स्वास्थ्य सेवा निजी सेवाएं हैं, क्योंकि प्राइवेट जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर जो सेवाएं मिलती हैं वो ज़्यादा महंगी हैं। एक कहानी के जरिए, कार्टून कहानी के जरिए आपके चैप्टर में भी ये समझाया गया है, दो बच्चों की कहानी के जरिए। Private health care facilities are costly rather than public, यानी सार्वजनिक की तुलना में निजी जो सेवाएं हैं स्वास्थ्य की वो महंगी हैं। अगले प्रश्न पर चलें, question number thirty four, what was the full form of PHC? PHC एक शब्द इस्तेमाल किया गया है आपकी बुक में हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ वाले चैप्टर में, role of government in public health, उस चैप्टर में पीएचसीज का फुल फॉर्म बताया गया है। पब्लिक के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है, ये प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। पीएचसी का फुल फॉर्म होता है प्राइमरी हेल्थ सेंटर यानी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है primary health centres, PHCs. Question number thirty five की बात करें, this is question number thirty five, in which continent is Costa Rica situated? Costa Rica किस महाद्वीप में स्थित है? बच्चों कोस्टारिका दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में स्थित है। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका जिस पतली सी पट्टी के जरिए, स्ट्रिप के जरिए आपस में जुड़ते हैं। अगर हम देखें नॉर्थ अमेरिका और फिर वो आगे एक पतली स्ट्रिप के जरिए फिर साउथ अमेरिका से जुड़ता है। अगर आप मैप में देखेंगे आपको ऐसे दिखाई देगा, ये जो मध्य अमेरिका है, मध्य में पड़ता है, लेकिन वास्तव में इसको हम दक्षिण अमेरिका का भाग मानते हैं, साउथ अमेरिका का। यहीं पर बीच में कोस्टारिका नाम के देश के सिचुएशन है। South America is right answer for this question. Costa Rica की सिचुएशन आपके बुक के हिसाब से साउथ अमेरिका में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखें, diarrhoea is a water borne disease. Diarrhoea एक जलजनित बीमारी है, ये सही है या गलत? बच्चों हमारे बुक में role of government in public health, वहाँ पर डायरिया का एग्जाम्पल दिया गया है और डायरिया का एग्जाम्पल दे करके वहीं पर बताया भी गया कि ये जलजनित बीमारी है, यानी कि गंदे पानी से ये बीमारी होती है, उसके पीने से, उसके सेवन से बीमारी हो जाती है। This is a true fact, ये सही उत्तर है इस प्रश्न का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात करें, Who became the chief minister? मुख्यमंत्री कौन बनता है? Leader of winning party, leader of losing party, prime minister of country, president of country. Leader of winning party, जब इलेक्शंस होते हैं और उसमें जो पार्टी सबसे ज़्यादा वोट लेकर के सबसे ज़्यादा सीटें जीत करके आती है, उसके दल के नेता को जो चुना जाता है वही व्यक्ति मुख्यमंत्री बनता है। Leader of winning party became the chief minister, इस प्रश्न का सही उत्तर है ये। Question number thirty eight, some MLAs have dual responsibilities as an MLA and as a minister. कुछ सांसदों के पास सांसद और मंत्री दोनों का तरह का दोहरा दायित्व होता है। ये सही है क्योंकि जो कैबिनेट बनती है, जो मंत्रालय बनाए जाते हैं, मंत्री बनाए जाते हैं सरकारों में, वो इन्हीं एमएलएज के बीच में से बनाए जाते हैं। तो ऐसे सांसद जो कि मंत्री भी हैं उनके पास दोहरी जिम्मेदारी हो जाती है, ड्यूल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। ये एक सही फैक्ट है, this is a true fact. Question number thirty nine की बात करें, next question, MLA are elected by, सांसद किसके जरिए चुने जाते हैं? सांसदों का चुनाव पब्लिक खुद करती है अपने रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर, जो कि संसद में वहाँ की जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं। So MLAs are elected by the people. Right answer for this question. Thirty ninth last question की बात करें अपने इस चैप्टर, इस क्विज, क्विज के या इस एग्जाम के। फोर्टीथ क्वेश्चन, चालीसवां प्रश्न, what was the full form of MLA? MLA का पूर्ण रूप क्या है? Member of legislative assembly. Member of legislative assembly यानी विधानसभा का जो सदस्य है उसको हम एमएलए कहते हैं। हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर ये है। बच्चों, हमने सभी अपने चालीस प्रश्न जो हमारे Half-Yearly Examination में डिस्कस दिए गए थे, हमने वो सारे उसके सही उत्तरों के साथ डिस्कस कर लिए हैं। आप इन सभी प्रश्नों को अपनी नोटबुक में करेक्ट आंसर के साथ लिखेंगे और इसको रिवाइज करेंगे अपने सारे चैप्टर को। धन्यवाद।